ओम शांति। आज आपका एक सौ इकतीसवें दिन का ईश्वरीय वरदान और आज के वरदान में परमपिता परमात्मा वफादारी क्या होती है? इंसान वफादार रहता है अपने संबंधों से, हस्बैंड वाइफ से, वाइफ हस्बैंड से रहने की कोशिश करते हैं, कभी कभी उसमें भी फेल हो जाते हैं काफ़ी सारे, तो बहुत बुरी तरीके से। लेकिन परमात्मा कहते हैं कि वो वफादारी तो अलग बात है, आप अपने देश के लिए वफादार हो, आप अपने संबंधों के लिए वफादार हो, आप अपने कर्म में वफादार हो, अपने जॉब में वफादार हो, लेकिन परमात्मा के साथ की वफादारी को निभाना मासी का घर नहीं, हर इंसान के लिए नहीं है। लेकिन परमात्मा कहते हैं कि ये अगर वफादारी निभा ली आपने तो आपको जो शांति और जो शक्ति मिलेगी उसकी सीमा ही नहीं हो सकती। तो देखें आज बाबा कहते क्या हैं इस वफादारी के बारे में। तो बाबा कहते हैं हर संकल्प, समय, शब्द और कर्म द्वारा ईश्वरीय सेवा करने वाले संपूर्ण वफादार भवा। तो इंसान चाहे वो शास्त्र पढ़ करके सेवा करे, चाहे वो कथाएँ सुना करके सेवा करे, चाहे वो सत्यनारायण की कथा हो, चाहे कोई भी कथा हो, परमात्मा कहते हैं सबसे बड़ी सेवा सुना करके नहीं, लेकिन अपने संकल्पों से होती है, सही समय पे होती है और अपने शब्दों के द्वारा होती है, और जो तुम कर्म करके दिखाते वो होती है। परमात्मा कहते हैं मुख का पंडित बनना तो बहुत आसान है, किसी को शास्त्र सुना दिया, किसी को श्लोक सुना करके आपने उसको चुप करा दिया, लेकिन परमात्मा कहते हैं वो सब कुछ काम नहीं करता जब तक आपके कर्मों में आपके अंदर अहंकार, ईर्ष्या, घृणा, नफरत दिखाई ना दे, तब कहेंगे कि आप वफादार हो। तो देखें आज इसका विस्तार क्या है। बाबा क्या कहते हैं, संपूर्ण वफादार उन्हें कहा जाता है, सुनिएगा, जो हर वस्तु की पूरी पूरी संभाल करते हैं, है ना। कोई भी चीज़ अगर आपको देता है, आपको कोई अगर पोस्ट पोजीशन देता है, अपनी कंपनी को संभालने के लिए देता है, या घर में माँ बाप कुछ आपको कहते हैं करने के लिए, या हस्बैंड वाइफ के बीच में कुछ होता है कि ये चीज़ संभाल के रखना बहुत ही कीमती है, तो अगर आप उस चीज़ में हेरा फेरी करते हैं, वफादारी नहीं करते, तो फिर आप वफादार कहलाते ही नहीं हैं। कोई भी चीज़ व्यर्थ नहीं जाने देते, तो वफादार अगर है कोई व्यक्ति तो वो कभी भी किसी चीज़ को व्यर्थ नहीं आने देगा, कभी वेस्ट नहीं होने देगा, संभाल के रखेगा, उसका सदुपयोग करेगा, दुरुपयोग नहीं करेगा। जब से जन्म हुआ तब से संकल्प। अब जन्म कौन सा हुआ? परमात्मा कहते हैं शरीर के हिसाब से तो जन्म आपका हुआ है, माता पिता ने आपको एक शरीर दे दिया, आप आत्माओं को इसमें निवास करके इसके द्वारा कर्म करने का और अपने हिसाब किताब को चुकतू करने का और पवित्र बनाने का। लेकिन जो आध्यात्मिक जन्म होता है, जो कि कहते हैं आत्मा का जन्म होना, मतलब आत्मा पैदा तो होती नहीं है क्योंकि अमर अजर अविनाशी है, लेकिन अपने आप को पहचाना कि मैं एक आत्मा हूं, मैं शरीर नहीं हूं, यह सबसे बड़ा आपका आत्मिक जन्म कि मैं एक आत्मा हूं, ये शरीर नहीं हूं।
ये स्मृति रहना मतलब आपका जन्म हो गया। लेकिन ये स्मृति रहती है, फिर गुम हो जाती है, फिर शरीर के भान में आते हैं, अहंकार में आते हैं, फिर आत्मा के भान में आते हैं, शुद्ध अहंकार में आते हैं। तो शुद्ध अहंकार और अशुद्ध अहंकार, इसमें हमारी लड़ाई होती रहती है। तो परमात्मा कहते हैं, जन्म लेना, मरना, जन्म लेना, मरना होता रहता है, लेकिन आत्मिक स्मृति में रहना उस दिन से आपका जन्म हो गया। तो फिर बाबा कहते हैं, जब से जन्म हुआ तब से संकल्प। तो हमें सोच भी नहीं मिली कि भैया मेरे को तो इन आँखों से जो भी चीज़ दिखती है, कानों से जो चीज़ मैं सुनता हूँ या जो मैं बोलता हूँ, अभी तक बोलते आया हूँ मैं आत्मा, वो सब कुछ अपवित्र था। लेकिन अब मुझे समझ आया कि मैं एक आत्मा हूँ, मुझे हर एक को एक ही सम दृष्टि से देखना है, स्त्री पुरुष का भी भान ना हो, गरीब अमीर का भी भान ना हो, देश का, काल का, प्रांत का, धर्म का भी भान ना हो और उसका अहंकार ना हो, सबको सम दृष्टि से देखना है। तो मेरे संकल्प भी कैसे हों, पवित्र होने चाहिए। समय का, कि समय कैसा चल रहा है तो उसके हिसाब से कर्म कैसे करना है मुझे। और कर्म सब ईश्वरीय सेवा अर्थ हो, कि सब कुछ मेरे जो मुख से निकले, जो मैं देखूँ, जो मैं सोचूं, जो मैं बोलूं, सब कुछ ऐसा हो जैसे कि परमात्मा ने मुझे गाइड किया हो। क्यों? किसका फ़ायदा उसमें? स्वयं का। क्योंकि हमारे कर्म जब अच्छे होंगे, बोल अच्छे होंगे, बोल भी तो कर्म होते हैं, सोच भी तो एक कर्म होती है। पहले हम सोचते थे जो हाथ से हम देख रहे हैं और कर रहे हैं वही सिर्फ़ हम कर्म कर रहे हैं। लेकिन परमात्मा कहते हैं कि जो आप सोचते हो कर्म तो वो बीज है, वहीं से शुरू हो जाता है। तो बाबा कहते हैं यदि ईश्वरीय सेवा के बजाय कहाँ भी संकल्प व समय जाता है, मतलब कि आप कहीं वेस्ट थॉट्स, वेस्ट बातें, इधर उधर की बातें, किसी की किसी की बातें करना, आप किसी की गंदगी फैलाना, किसी की बुराइयाँ फैलाना, व्यर्थ बोल निकलते हैं या तन द्वारा व्यर्थ कार्य होता है, तन से आपने काम, वासना, क्रोध, लोभ, मोह, अहंकार, किसी को मारपीट किया, किसी को चिल्ला करके बोला मुख से, तो वो सब कुछ भी क्या है, व्यर्थ कर्म और अपवित्र कर्म हो जाते हैं। तो उनको संपूर्ण वफादार नहीं कहेंगे। तो हमें किसका वफादार बनना है? इंसान इंसान का वफादार तो बनता है, लेकिन उसको मिलता क्या है? फिर एक शरीर छोड़ करके फिर से अगला जन्म लेना पड़ता है। तो कौन किसका? कोई किसी का नहीं। लेकिन परमात्मा कहते हैं कि परमात्मा से वफादार बने तो सबके प्रति वफादार आप ऑटोमेटिकली बन जाओगे। लेकिन परमात्मा के वफादार नहीं बन पाए कि परमात्मा ने जैसे कर्म करने के लिए बोले तो आप किसी के वफादार नहीं बन सकते। तो परमात्मा ने जब कहा है कि आपको जो सोचना है, जो बोलना है और जो करना है वो व्यर्थ नहीं करना, किसी के बारे में कुछ गलत नहीं सोचना, किसी के बारे में कुछ गलत नहीं बोलना, किसी के बारे में कुछ गलत ना देखना, स्वचिंतन करना, अपने अंदर की कमजोरियों को हटाना। अगर आप वो नहीं कर रहे हो तो आप व्यर्थ कर रहे हो हर चीज़ का मतलब। तो अगर आप हर चीज़ व्यर्थ कर रहे हो तो फिर आपकी तरक्की नहीं हो सकती, आप परमात्मा की नज़र में वफादार नहीं हो। तो फिर उस आत्मा का क्या होगा? चाहे वो जितना पाठ कर ले, पुण्य कर ले, जप कर ले, तप कर ले, चाहे जितने तीर्थ कर ले, चाहे जितने मंदिर चले जाए, उस आत्मा का कुछ नहीं हो सकता। चाहे आप जितने श्लोका लर्न कर लो, रट लो उनको, सुना लो लोगों को, परमात्मा कहते हैं कि जब तक तुम्हारे संकल्प पवित्र नहीं है, बोल पवित्र नहीं है, कर्म पवित्र नहीं है, तुम्हारी दृष्टि पवित्र नहीं, तब तक कोई फ़ायदा नहीं वो सब कुछ कर करके। वो ना ही करो तो बेटर है। तो परमात्मा कहते हैं, आध्यात्मिकता में आप अपने आप को आत्मा समझ करके कर्म करो तो सारे कर्म पवित्र हैं। अगर अगर आप अपने आप को शरीर समझ करके कर्म करो कि मैं इस फलाने धर्म का हूँ, फलाना हूँ, मैं इतना अमीर हूँ या ये हूँ, मेरी ये पोस्ट है, ये पोजीशन है, हमारा धर्म सबसे अच्छा है या हमारे कर्म सबसे अच्छे हैं, हमारा देश सबसे अच्छा है, उसके अहंकार में आए समदृष्टि नहीं हुई तो आपके कर्म पवित्र नहीं हो सकते तो आप वफादार भी नहीं, क्योंकि आप अशांति पैदा करने वाली आत्मा हो, ना कि शांति पैदा करने वाली। आप भेदभाव लाने वाली आत्मा हो, ना कि आप सबको एक समान देखने वाली आत्मा हो। तो आप सोचें आप कहाँ हैं, किस दृष्टि में कहाँ पे हैं, किस लेवल पे हैं आप। तो आज का ये वरदान, ईश्वरीय वरदान, परमात्मा क्या चाहते हैं, संपूर्ण वफादार अर्थात सब कुछ सफल करने वाला। तो आप क्या हैं? आप समय सफल करने वाले, बोल सफल करने वाले, सोच सफल करने वाले, कर्म सफल करने वाले, इस केवल धन सफल करने वाले हैं, केवल अपनी जायदाद सफल करने वाले, कौन हैं आप? देखें इसको, विचार करें और आज का आपका दिन स्वस्थ हो, आपका दिन शुभ हो, आप तंदुरुस्त रहें, घर में रहें आराम से। ओम शांति।